के लिए। प्यारे मित्रों, आज हम लोग चर्चा करने वाले तीन चीजों पे कॉमन वैकेंसी है। एक है प्राइमरी की, एक है एलटी की, एलटी और जीआईसी की, दूसरी है Tgt pgt की। इन वैकेंसी पे हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं। आप किसी भी सब्जेक्ट के स्टूडेंट हैं या टीचर हैं तो आप इस चीज से अवेयर होंगे कि आपकी भर्ती जो है इसी साल आने वाली है। आपको यह भी ज्ञात होगा कि चुनाव के बाद वैकेंसियों का पिटारा एक बार खुलता है, दो बार खुलता है, एक बार चुनाव से पहले और एक बार चुनाव के बाद। यानी अगर आप इस समय परिश्रम कर लेते हैं तो आने वाला फ्यूचर आपका ब्राइट हो सकता है, ये हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी है। लेकिन अब इसके लिए आपको कुछ परिश्रम करने होंगे। तो आज हम कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करने वाले हैं। हम चाहते हैं कि आप पूरा वीडियो देखें और अपने मित्रों तक भी इस बात को पहुंचाएं। सबसे पहले आप सभी लोग टेट का एग्जाम दे चुके होंगे, मुझे उम्मीद है कि सब लोग क्वालिफाई होंगे। क्योंकि टेट क्वालिफाई करना एक वो है कि आपको प्राइमरी भर्ती में अगर शामिल होना है तो टेट क्वालिफाई करना है, जूनियर भर्ती में शामिल होना है तो टेट क्वालिफाई करना है। और मुझे उम्मीद है कि सब लोग लगभग क्वालिफाई होंगे, और जिनका अगर मान लीजिए किसी कारणवश रुक भी गया होगा तो आने वाले फ्यूचर में क्वालिफाई हो जाएंगे। अगर सी टेट वो हो सकता है क्वालिफाई हो जाए, ठीक है। वो तो एक प्राइमरी अलग मुद्दा है। मेन मुद्दे पे आते हैं। मेन मुद्दा ये है कि इसके पहले हम लोगों ने बातचीत के दौरान एक बातचीत की थी कि आने वाले फ्यूचर में जो भर्तियां आने वाली हैं उसमें क्या है। देखिए, मैं एकदम फैक्ट बातें करने वाला हूं। सितंबर महीने से अगर बात करें तो सितंबर महीने से लगातार हर महीने की शुरुआत में ये अपडेट आती है कि इस महीने के अंत तक भर्ती आएगी, लेकिन वो महीना बीत जाता है और वैकेंसी का कहीं पता नहीं चलता है, चाहे वो एलटी की बात हो चाहे जीआईसी की बात हो। आप इस बात से बहुत सारे वीडियो देखे होंगे, हमने भी लगभग दस पंद्रह वीडियो इस चीज पे बना चुके हैं हम कि इस महीने वैकेंसी आएगी। जब न्यूज़पेपर वगैरह में आता है तो हम बता देते हैं, फिर पता चलता है कि न्यूज़पेपर लास्ट तक शांत हो जाता है। हम भी मतलब एक तरह से एक कह लें कि एक झूठ अफवाह ही फैला रहे हैं, अगर हकीकत की बात करें तो एक अफवाह ही हो जाता है। लेकिन अब चूंकि न्यूज आती है तो उसे बताना भी एक जरूरी होता है, बता देते हैं। तो एलटी vacancy की ये हाल है। Tgt pgt की हाल आपको पता है, Tgt pgt पे अभी तक अधिवाचन ही नहीं पूरा हो पा रहा है, वैकेंसी की डिटेल ही नहीं मिल पा रही, रोज रोज धरना, रोज प्रदर्शन वगैरह वगैरह, आप सब कुछ जानते हैं, कुछ इसमें बात नहीं करनी। प्राइमरी की भर्ती की बात करें, अब मैं तीनों मुद्दों पे एक एक करके बात करने वाला हूं, ध्यान सुनिएगा। सबसे पहले हम प्राइमरी पे बात करेंगे। सबसे ज्यादा संख्या यहाँ पे जो पहली भर्ती आने वाली है उसकी संख्या इक्यावन हजार है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, इक्यावन हजार पोस्ट पे प्राइमरी की वैकेंसी आने वाली। सत्रह हजार की जो बात कही गई थी, सत्रह हजार पे भी आप सबको पता है, सत्रह हजार पे भी वैकेंसी आने वाली है, ठीक। अब दो मुद्दा है, एक सत्रह हजार वैकेंसी जो सरकार देने जा रही थी चुनाव से पहले, एक मुद्दा है इक्यावन हजार वैकेंसी का। ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा और आप इस बात से कनेक्ट कर पाएंगे। जैसे ही चुनाव बीतेगा आप इसके बारे में नोटिस भी देख पाएंगे और समझ पाएंगे इस बारे में जो मैं बता रहा हूं। आज की बात आप वहां से कनेक्ट कर पाएंगे, लेकिन चूंकि फ्यूचर के गर्त में है तो अभी से थोड़ा सा आपको लगेगा कि मतलब क्या कह रहे हैं, लेकिन हकीकत है, आप समझ पाएंगे इस बात को।
आपने टेट दिया, टेट दिया आपने तेईस जनवरी को, ठीक है, लेकिन एक्चुअली में इस टेट की डेट थी अट्ठाईस नवंबर ना, अट्ठाईस नवंबर। ये टेट जो आज आप दे के आए हैं तेईस जनवरी को, ये तेईस जनवरी का टेट एक्चुअली में अट्ठाईस नवंबर का टेट था और ये टेट था दो हज़ार इक्कीस का, अगर आप इस बात से सहमत हो तो। यानी ये जो सत्रह हजार vacancy है, ये vacancy आपकी जुलाई तक पूरी करने की बात की जा रही है, क्योंकि सरकार के नियम के हिसाब से एक लाख सैंतीस हजार जो शिक्षक भरने थे, वह एक लाख सैंतीस हजार शिक्षक की नियुक्ति जो होनी थी उसमें से सत्रह हजार पद खाली। यानी जो तेईस तारीख का आप टेट दिए हैं, इस टेट के बिहाफ पे आप ये vacancy में शामिल हो सकते हैं। ध्यान रखिएगा मेरी बात को, टेट के आधार पर आप इस भर्ती में शामिल हो पा रहे हैं सत्रह हजार vacancy में। यानी अगर हम पूरी तरह से खुल के बात करें, देखिए ये बात मैंने ऊपर ही थंबनेल पे लिखा है कि सिर्फ मित्रों के लिए, और यहाँ पे मित्रों बातें हो रही हैं, ना तो कोई राजनीतिक बातें हैं, ना ही किसी पार्टी विशेष की कोई बातें हैं, ना ही किसी अफवाह की बात है, मित्रवत बातें हैं। आप मित्रवत इस बात को कनेक्ट कर पाएंगे, समझ पाएंगे जो बात मैं बता रहा हूं इस बात में हकीकत कितनी है, आप अच्छी तरह से समझ पाएंगे इस बात को, मुझे पूर्ण भरोसा है इस बात पे, ठीक है। तो ये vacancy जो है, ये vacancy आपको अप्रैल लास्ट में या मई में आपको देखने को मिल जाएगी। आप मान चलिए कि यानी इसका सुपर टेट जो है वो जून में हो जाएगा। आपने पिछली बार देखा था कि जब जूनियर की भर्ती आई थी तो जूनियर के भर्ती में चालीस से पचास दिन दिए गए थे, सुपर टेट कराया गया था, याद होगा आपको। पिछली vacancy जब आई थी जूनियर की, हालांकि उसके बाद कोरोना के नाते पेपर नहीं हो पाया था, लेकिन उसकी जो टाइमिंग दी गई थी वो टाइमिंग यही दी गई थी, चालीस से पचास दिन का आपको समय दिया गया था। आप इस बात से आप अवगत होंगे। यानी इसका पेपर आप मान चलें जून में हो जाएगा। इसके तुरंत बाद जुलाई में, जी हां जुलाई में आपके इक्यावन हजार भर्ती की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी और जैसे ये प्रक्रिया आगे बढ़ेगी इसके पहले आपका एक टेट और कराया जाएगा, ठीक है। तो आपको फिर टीईटी देने का मौका मिलेगा। फिर जुलाई में आपको एक नई vacancy, यानी जो बड़े स्तर की vacancy आपको पचास हजार बावन हजार पद की vacancy देखने को मिल रही है, जो ये सत्तानवे हजार पद खाली है। इस बात को आप ध्यान से सुनिए, उन लोगों की बातें जो आप लोग सुनते आते हैं वो लोग टेट के सुबह पांच बजे तक भी ये कहते आए कि आज टेट का पेपर नहीं होगा, और मैं ग्यारह तारीख को ही बता दिया था कि हर हाल में किसी भी कीमत पे पेपर आपका तेईस तारीख को ही होगा।
जिसने हमारा सी डी पी वाला महामैराथन का क्लास देखा होगा उन सभी ने देखा होगा, पहले मिनट के अंतराल पे ही मैंने बता दिया था कि आपका पेपर हंड्रेड परसेंट तेईस जनवरी को ही होगा। ठीक है, तो यहां पे जो ये बात मैं बता रहा हूं इसे आप अच्छी तरह से कनेक्ट करिए। ठीक, पहली चीज ये है कि सत्रह हजार वैकेंसी आप तेईस तारीख वाले टेट पे या जो पहले टेट क्वालिफाई है उसके आधार पे आप इस सत्रह हजार वैकेंसी में शामिल होने जा रहे हैं। इक्यावन हजार के लिए फिर से आपको जुलाई में टेट से गुजरना पड़ेगा और फिर अगर आप पास हैं तो कोई बात नहीं, नहीं पास हैं तो आप टेट, सुपर टेट और फिर इक्यावन हजार वैकेंसी में जाएंगे। यह वैकेंसी आपकी तेईस में पूरी होने वाली है, तेईस तक पूरी होगी, दो हजार तेईस तक। क्लियर हुआ यहां तक? किसी को कोई टेंशन, कोई दिक्कत, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। मुझे लगता है मैंने सारी बातों को क्लियर कर दिया। अब इधर आते हैं, ध्यान से पूरी बात को सुन लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहे हैं, आप इसे कनेक्ट कर पाएंगे आने वाले फ्यूचर में। ठीक है, आप एकदम अवेयर रहिए कि जो चीजें मैं बता रहा हूं इसे आप हंड्रेड परसेंट सत्य और सटीक मान करके चलिए। नंबर दो पे आते हैं, एलटी की बात करते हैं, टीजीटी की बात करते हैं और किसकी बात करते हैं, जीआईसी की बात करते हैं और इसी के साथ पीजीटी लगा देते हैं, ये तो साथ में आती भर्ती। ठीक है, जीआईसी का भी मेन होने वाला है, आप सबको पता है मेंस का एग्जाम है, मेंस का एग्जाम आगे टल गया है। मेंस का एग्जाम होगा, रिजल्ट आएगा, कॉपी चेक होगी, सब्जेक्टिव एग्जाम होता, कॉपी चेक होगी, रिजल्ट आएगा। यानी हंड्रेड परसेंट मान चलिए जुलाई से पहले ये वैकेंसी क्लियर नहीं होने वाली, जुलाई से पहले यह वैकेंसी क्लियर नहीं होने वाली है। कौन सी? जीआईसी दो हज़ार इक्कीस की जो वैकेंसी रनिंग में। एलटी की वैकेंसी पूरी उम्मीद थी जनवरी में आ जाएगी, आज आपकी पच्चीस जनवरी है, धीरे धीरे यह जनवरी आपकी गुजरने वाली है, अभी तक वैकेंसी का कोई खाका नहीं है। यूपीएससी ने अपना कैलेंडर यूपीपीएससी ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया। कैलेंडर जारी करने के बाद यूपीपीएससी ने इस बात को बता दिया है कि हम जो बात कर रहे हैं ये बात हकीकत है और हमने संभावित परीक्षा तिथि दिखा दी है, लेकिन किसकी परीक्षा तिथि ये बात पता नहीं है। यानी आपके एलटी का फॉर्म हो सकता है कि फरवरी के फर्स्ट वीक में आ जाए, सेकंड वीक में आ जाए। जैसा मैंने शुरुआत में ही बताया कि एलटी हर महीने की पहली तारीख से पता चलता आने वाली है और तीस तारीख तक वो वैकेंसी दिखाई नहीं पड़ती। ऐसा सितंबर से हम खुद ही सात आठ वीडियो बना चुके हैं, दूसरे की बात क्या करें। ठीक, तो न्यूज़पेपर देख रहा है भर्ती अब तीस तक आ जाएगी, लेकिन मुझे नहीं लग रहा है। फिर भी वैकेंसी आए या ना आए तैयारी तो आपको करना है। Tgt pgt की बात करते हैं, पांच हजार पदों पे उम्मीद है कि वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी चुनाव के बाद, यानी अप्रैल में या तो मई में।
पांच हजार पद का मतलब अगर आप किसी भी सब्जेक्ट से होंगे, किसी भी सब्जेक्ट से, तो आपको मैक्सिमम जो पद मिलने वाले हैं वो मैक्सिमम पद होने वाले हैं पांच सौ। बहुत मैक्सिमम पद किसी सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट विशेष में आने वाला है। कई सब्जेक्ट होते हैं, आपको पता होगा इस बात, और उसमें से पांच सौ पद मैक्सिमम किसी का हो सकता है, यानी आपके सब्जेक्ट का बहुत ज्यादा पद होगा, दो सौ, तीन सौ, एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी, एक सौ पचास ऐसे पद आने वाले। मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूं? क्वेश्चन लॉजिकल है कि भाई फालतू की बातें मैं क्यों कर रहा हूं, ऐसा आप लोगों को लग रहा होगा, लेकिन ऐसा है नहीं, ठीक है। ये फालतू बातें नहीं, बहुत काम की बातें, ध्यान सुनिए मेरी बात। अब बात यह है कि हम टीजीटी की तैयारी करें, पीजीटी की करें, एलटी की करें, जीआईसी की करें कि प्राइमरी की करें, ये हमारा नहीं, आप ही लोगों का क्वेश्चन है जो कि हमारे व्हाट्सएप वगैरह पे आता है। जो लोग नहीं जुड़े हैं वो लोग भी जुड़ जाएं। Eight double zero four one zero nine nine eight nine ये व्हाट्सएप नंबर है, इससे आप जुड़ सकते हैं और जुड़ करके अपनी बातों को शेयर कर सकते हैं। आप याद रखें, आपका नंबर सेफ और सिक्योर है, यानी आप महिला हो या पुरुष हो, आप निश्चिंत होकर के व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपका नंबर सेफ रहेगा, ठीक है। तो बात मैं कर रहा था यहाँ पे कि वैकेंसी में क्या करें। अगर आप छह सात आठ तक की समाजशास्त्र, विज्ञान, अर्थव्यवस्था, नागरिक शास्त्र, हिंदी, मैथ, संस्कृत, इंग्लिश, इन सभी चीजों पे आपको लगता है कि हम ऑलराउंडर टाइप के हैं, छह सात आठ तक की चीजें हम पढ़ लेंगे, कवर कर लेंगे, अगर कोई हमें बता देगा तो भी हम कर लेंगे, तो मैं आपको हर बार सजेस्ट करूंगा कि आप प्राइमरी की वैकेंसी पे तैयारी करें। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको अगर कोई सिखाए, कोई पढ़ाए, कोई बताए, तो आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। इसके लिए आप प्राइमरी को भी प्राथमिकता दें, ऐसा मेरा अपना सजेशन है कि आपको ऐसा करना चाहिए, ठीक। लेकिन अगर आपकी कंडीशन ऐसी है कि आप कोई जॉब कर रहे हैं या कहीं टीचर हैं प्राइवेट इंस्टीट्यूट में या कोचिंग पढ़ा रहे हैं, लेकिन आपके साथ समस्या ऐसी है कि आप हर एक सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज नहीं रखते हैं, किसी एक सब्जेक्ट में आप मास्टर हैं लेकिन दूसरे सब्जेक्ट में आप उतना अवेयर नहीं रहते हैं, ऐसी स्थिति में हम आपको यही सलाह देंगे कि आप इन्हीं सब्जेक्ट को चूज करिए जिसमें आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो सके। आप भूल जाइए प्राइमरी को, तो यूनिडायरेक्शनल हो जाइए कि हमको भैया एलटी देना है, टीजीटी देना है या पीजीटी देना है या जीआईसी देना है। आप इस बात को कनेक्ट कर पा रहे हैं। बहुत सारे ऐसे मित्र हैं जिन्हें मैं अच्छी तरह से जानता हूं, वो बहुत ज्ञानी हैं, लेकिन किसी एक सब्जेक्ट में, कोई ज्योग्राफी में बहुत बड़ा महारत हासिल किया है, कोई हिस्ट्री में, कोई साइंस में, कोई केमिस्ट्री में, कोई फिजिक्स में, लेकिन उनसे नॉर्मल मैथ नहीं आती, नॉर्मल रीजनिंग नहीं आती, नॉर्मल इंग्लिश के अनसीन पैसेज को पढ़ करके वो मैथ उसकी मीनिंग नहीं बता पाते। ऐसे व्यक्ति से आप उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि प्राइमरी में अपने सिलेक्शन की मेरिट को उतना हाई ले जा पाएगा। पास तो हो जाएगा लेकिन हाई मेरिट उठानी पड़ेगी तभी तो आपका सिलेक्शन होगा। इस बात से आप अवेयर होंगे और आपको मैं सलाह दूंगा कि अगर आप इन चीजों को कनेक्ट कर पा रहे हैं तो आप प्राथमिक पे फोकस करिए, अगर नहीं कर पा रहे तो आप इन भर्तियों पे फोकस करिए जहां से आपके लिए बेहतर होगा। ये तो हो गई पहली पॉइंट। चैनल आपके लिए क्या कर रहा है? चैनल दो काम करने चल रहा है। एक काम, नया काम फरवरी से स्टार्ट होने चल रहे हैं। पहला तो हम प्राइमरी की तैयारी कराने चल रहे हैं, यानी सुपर टेट की। जी हाँ, सुपर टेट की हमारी तैयारी आपके लिए स्टार्ट होने जा रही है, जो कि पूर्णतया फ्री। जी हाँ, ध्यान सुनिएगा, पूर्णतया फ्री है, यानी क्या है, निःशुल्क है, पूर्ण रूप से निःशुल्क है, आपको एक भी पैसा पेड नहीं करना है। हाँ, मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपकी मैथ की क्लास नहीं होगी। अब आप कहेंगे सर मैथ के लिए ही तो पढ़ने आ रहे हैं, तो आपकी बात सही है, मैथ की क्लास आपकी होगी, लेकिन मैं ये इसलिए कह रहा हूं कि मैथ की क्लास में उतना हाई लेवल का नहीं होगा, बेसिक मैथ हम आपको सिखा पाएंगे। चूंकि मेरा बैकग्राउंड बायो है तो मेरी मैथ उतनी अच्छी है नहीं, मैं एग्जैक्ट बता रहा हूं। मैं आपको बेसिक चीजें यहाँ पे मैथ की बताने वाला हूं, जैसे जो अंक गणित का पोर्शन है या रेखा गणित का जो भी है, उसे मैं बेसिक चीजें बताऊंगा, उसका न्यूमेरिकल कराऊंगा। लेकिन आप मैथ अगर कहीं और से पढ़ लेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा, ऐसा मैं आपको सलाह दे सकता हूं। ठीक है, मैंने कहा कि प्राइमरी की भर्ती हम निःशुल्क है, फरवरी से बैच स्टार्ट होने चल रहा है, जिसके लिए हम लोग मैथ को छोड़ करके सभी सब्जेक्ट को कंप्लीट करने वाले हैं। हालांकि मैथ की क्लास चलेगी लेकिन वो बेसिक लेवल की होगी, आप चाहें तो कहीं और से अपनी मैथ की प्रिपरेशन कर सकते हैं। क्लियर हुआ ये बात? अब नंबर दो पे आते हैं। नंबर दो, Tgt pgt में आप सब लोग जानते हैं कि हम बायोलॉजी की क्लास लगातार चला रहे हैं। हमारा तीन बैच चल रहा है, एक निर्णय बैच चल रहा है, ठीक, एक हमारा बैच चल रहा है Lt का, और एक नया बैच जो कि फ्रेंडशिप बैच आपका स्टार्ट होने वाला है, फ्रेंडशिप बैच आपका स्टार्ट होने वाला है एक फरवरी से, एक फरवरी से, ठीक। इन तीनों बैच के बारे में थोड़ी जानकारी दे दें। निर्णय बैच में हम लोग सिर्फ और सिर्फ एन सी ई आर टी कर रहे हैं। जी हाँ, एन सी ई आर टी कर रहे हैं। फिर से हम लोग एन सी ई आर टी कंप्लीट करने के बाद हम लोग दस चैप्टर पढ़ चुके हैं, आगे का चैप्टर रनिंग में है। और जैसे ही आपका ये कंप्लीट होता है, ये चैप्टर कंप्लीट होने के बाद हम लोग एन सी ई आर टी English medium की, हिंदी मीडियम में हम लोग एन सी ई आर टी पढ़ रहे थे, इंग्लिश मीडियम में एन सी ई आर टी का जो है हम लोग क्या करने वाले हैं, एक एक टॉपिक उठाएंगे, उसके बारे में डिस्क्रिप्शन करते हुए आगे की तरफ बढ़ते चले जाएंगे। तो ये लगातार निर्णय बैच आपका आगे बढ़ेगा। Lt के लिए हम लोग नोट्स से पढ़ रहे हैं, किससे पढ़ रहे हैं? नोट्स से पढ़ रहे हैं, तो इसका नोट्स से मिल जाएगा। इस बैच का नाम है Lt वाले का आरंभ है प्रचंड, ठीक है।
आरंभ है प्रचंड आपको मिल जाएगा, ये भी आप ढूंढेंगे तो आरंभ है प्रचंड ये भी आपको मिल जाएगा। फ्रेंडशिप बैच फरवरी से स्टार्ट होने वाला है, जिसमें हम लोग चर्चा करने वाले किस पे अगर हम बात करें फ्रेंडशिप बैच की, तो इसमें हम लोग रमेश गुप्ता की जो नई वाली बुक आती है, यानी रमेश गुप्ता और एम पी कौशिक की जो नई बुक आ रही है, इस बुक को हम लोग स्टार्ट करने चल रहे हैं और पूरी बुक को पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, पूरी बुक को as a diagram, as a label, उसी लेवल पे पढ़ने वाले रमेश गुप्ता के लेवल पे। और मुझे पूरा भरोसा है कि इसमें आपको लाभ मिलने वाला है, सबको लाभ मिलेगा, अच्छी तरह से लाभ मिलेगा। एक बायोलॉजी की बात हो रही है Tgt pgt में, प्राइमरी सबके लिए है, Tgt pgt जो हमारे बायोलॉजी के मित्र हैं उनके लिए है। तो ये था एक पूरी जानकारी जो हम लोग सोलह तारीख और तेईस तारीख को नहीं कर पाए थे। तेईस का आपका पेपर था इसलिए नहीं हो पाया था, और सोलह तारीख को कुछ दिक्कत थी जिसकी वजह से नहीं हो पाया था ना। तो ये सारी चीजें आप लोग कनेक्ट कर पाएंगे और समझ पाएंगे। आप ध्यान से अपनी तैयारी पे फोकस करें। मुझे उम्मीद है कि आने वाला फ्यूचर आपका ब्राइट होगा और आपको ये वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। तो लाइक करना ना भूलें, अपने मित्रों को भी शेयर कर दीजिएगा और बहुत परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ये चालीस पचास दिन चुनाव का जो है ये आपके लिए गोल्डन चांस है कि आप इसे अवसर में बदलिए, ठीक है। तो इसे चुनौती मत मानिए, इसे अवसर में बदलिए, आपके लिए बेहतर होगा, ये मैं भरोसा कर सकता हूँ और आने वाला फ्यूचर आपका ब्राइट होगा। तो इसी के साथ आज की वीडियो में विदा लेते हैं, फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय।